नमस्कार, ये एक व्यक्ति का हाथ जो मेल नेटिव का हाथ है, पुरुष का हाथ है। तो अब इसमें मैंने तीन मार्किंग्स किए हैं, आप देख सकते हैं नंबर वन, नंबर टू और ये नंबर थ्री। तो ये जो मार्किंग है, पहली बात तो मैं इनको आ, मतलब कबूल करूँगा कि ऐसी क्लियर पिक्चर बहुत कम लोग दे पाते हैं। आप देखिए, आप जब जूम करते हैं तो ये पतली रेखा दिख रही है, यहाँ पे आइलैंड दिख रहा है। बहुत बढ़िया पिक्चर की क्वालिटी है, इससे काफ़ी सारी चीज़ें क्लियर हो जाती हैं। नब्बे क्या निन्यानवे प्रतिशत लोगों को पिक्चर भी नहीं देना आता और वो prediction चाहते हैं एग्जैक्ट। अब ऐसी पिक्चर मिल जाए तो prediction दे सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे ये पतली रेखा है, ये पतली रेखा भी भाग्य रेखा को सप्लीमेंट जो सपोर्ट कर रही है, ठीक है। तो ये ऑफ कोर्स ये prediction का भाग है, परंतु इन तीन जो चीज़ों को मैंने यहाँ पर मार्क किया है, यदि आप थोड़ा सा एनालिसिस करेंगे, थोड़ा सा पैटर्न को देखेंगे, थोड़ा सा इन डेप्थ मतलब डीप जाकर हाथ हाथ को जो है ना इन्वेस्टिगेट करेंगे, तो आपको पता चलेगा कि इनके पैंतीसवें साल में इनके आई इनके जो जीवन में बहुत बड़ी घटना है, बहुत बड़ी घटना है, ऐसी घटना है जो इनको हिला देगी। अब जब कोई भी ज्योतिषी या हस्तरेखा शास्त्री ये prediction देता है तो व्यक्ति को, व्यक्ति जो जो ये सुनता है वो हिल जाता है, उसको लगता है अरे बाप रे, ये कैसे इसने बोल दिया। ये कोई बड़ी बात नहीं है। मैंने देखा है कि कोई भी कर सकता है ये, क्योंकि लोग ज़्यादा फोकस नहीं करते, क्योंकि लोगों को आजकल केवल और केवल उपाय, केवल और केवल दो लाख वर्ड्स के ऐसे, तीन हज़ार वर्ड्स के ऐसे, फिर ये योग वो योग, यहाँ वहाँ की गप्पे, वहाँ का महादशा, यहाँ की महादशा, इसके ऊपर जो जो दो दो तीन तीन घंटों के वीडियो और फालतू वालतू जो लेख पढ़ पढ़ के पूरा टाइम वेस्ट करते हैं और प्रेडिक्शंस में अपना ध्यान ना देकर दूसरे चीज़ों में अपने आप को भटकाते हैं। ऐसे लोगों को तो लगेगा कि भाई ये बहुत बड़ी prediction है, कुछ भी नहीं है इसमें, कोई भी कर सकता है। बेसिक जिसको हस्तरेखा आती है वो कोई भी कर सकता है। मैं तो वो क्लियरली बोलता हूँ कि अगर आप प्रेडिक्शंस पे ध्यान दोगे तो आप बहुत अच्छे ज्योतिषी बन सकते हो, कोई भी बन सकता है अच्छा ज्योतिषी, कोई बड़ी बात नहीं है। तो इसमें क्या है, केवल और केवल आपको देखना है व्यक्ति आपके पास क्यों आता है। व्यक्ति जब आपके पास आता है तो उसको एग्जैक्ट प्रेडिक्शंस चाहिए, उसको एग्जैक्ट टाइमिंग चाहिए, उसको एग्जैक्ट जो इम्पैक्ट होने वाला है उसके ऊपर वो चाहिए उसको। उसको ये नहीं चाहिए कि आपका लेक्चर सुने, उसको ये नहीं चाहिए कि आप ये, ये मंदिर में जाओ वो मंदिर में जाओ और दस हज़ार रुपये खर्च करो। उसको ये नहीं चाहिए कि आप यहाँ की पूजा करो वहाँ की पूजा, यहाँ का हवन करो वहाँ का हवन करो, वो उपाय करो। उसको ये नहीं सुनना है कि आप कितने इंटेलिजेंट हो, उसको ये नहीं सुनना है कि आप में ये क्षमता है वो क्षमता है, वो तो आप में है ही, जो आप में है वो आप में है। वो आपको वापस सुनने से क्या होने वाला है आपका।
तो जिनको तारीफ़ सुनने की आदत है वो बोलेंगे भाई ये तो मुझे सुनना है, बहुत अच्छा है, अच्छा है, अच्छा है, अच्छा है, अच्छा है। लेकिन मामला ये है कि मेन पॉइंट से आपको भटकाने के लिए इधर उधर की बातें की जाती है। जो मेजर, जो real reason why people should go and should ask a Jyotishi is मुझे मेरे पास्ट इवेंट्स के बारे में बताओ। अगर कोई ज्योतिषी एक या दो भी इवेंट नहीं बता पाता है पास्ट इवेंट, मैं तो बोलता हूँ एग्जैक्ट इवेंट्स नहीं, लेकिन ईयर तो बता दो, कौन से ईयर में क्या हुआ, कौन सा ईयर सिग्निफिकेंट था, कौन से ईयर में क्या सबसे कोई घटना हुई। यदि ये नहीं बता सकता तो वो अपने आप को ज्योतिष अगर कहता है तो आप ही सोच लीजिए मैं इसको क्या बोलूँ। एक भी आप ईयर नहीं बता सकते कि आपके ज़िंदगी में क्या घटना हुई है या फिर कौन सा ईयर आपका इम्पोर्टेंट है, तो आपको ज्योतिष या ज्योतिषी कैसे हम कह सकते हैं? ये मेरा तर्क है। यदि आप ज्योतिष बोलते हैं, ज्योतिष is about predicting, at least that is what I have learned. अगर आप प्रेडिक्शंस नहीं दे पाते हो और आप आयुर्वेदाचार्य बन रहे हो, आप साइकोलॉजिस्ट बन रहे हो, आप साइकियाट्रिस्ट बन रहे हो, आप उपाय शास्त्री बन रहे हो, आप वास्तुशास्त्री बन रहे हो, तो फिर आप ज्योतिषी नहीं हो। अगर आप prediction नहीं दे पाते, ट्वेंटी नाइन्थ ईयर में कुछ हुआ है, ट्वेंटी एट्थ ईयर में कुछ हुआ है, ये ये हो सकता है, थर्टी फिफ्थ ईयर में ये हुआ है, अगर आप ये नहीं बोल सकते तो फिर आप काहे के ज्योतिषी हो भाई? किसके लिए पैसा ले रहे हो आप क्लाइंट से? आपको क्या अधिकार है पैसा लेने का? और ये तो चीटिंग है। इससे बेटर अगर आपको कोई रोग है तो आप आयुर्वेदाचार्य के पास चले जाओ, वो तो प्रोफेशनल है। आप ज्योतिषी के पास जाकर वो ज्योतिषी आपको घुमा घुमा कर आयुर्वेदाचार्य बन के दिखा रहा है या कोई साइकोलॉजिस्ट बन के दिखा रहा है, आप वो करो, विपासना करो, उपासना, उसका काम केवल prediction करके बताना है कि ये ये प्रॉब्लम है, इस टाइम पे ये हो सकता है, आप ये करो। यहाँ उस अगर उसने प्रॉब्लम आपको प्रेडिक्ट किया तो फिर जो वो उपाय बोलेगा, आप वो बोलेगा कि आप यहाँ यहाँ चले जाओ, ये ये करो, तो फिर उस पर विश्वास किया जा सकता है। यदि एक भी prediction, एज की prediction नहीं दे पाता और वो बोलता है कि आप ये करो वो करो, क्या आप ULLU नहीं बन रहे हो? क्या आपको वो भटका नहीं रहा है? आप थोड़ा सोचिए। चलिए आते हैं इस पे विषय पे। यहाँ पे तीन एग्जैक्ट जो चीज़ें दिख रही है उससे केवल एक मिनट में बता सकते हैं कि पैंतीस साल में कुछ बहुत बड़ी घटना हुई है। क्या व्यक्ति नकार सकता है? क्या नहीं नकार सकता। और वैसे ही होता है हर बार, और वैसे ही होता है। हाँ, इसमें एक चीज़ बहुत महत्वपूर्ण है, यदि आपने पिक्चर की क्वालिटी अच्छी नहीं दी तो फिर आपका prediction नहीं आएगा। फिर मत बोलना कि prediction नहीं आया, आपकी गलती है, आपने सही नहीं दी जो पिक्चर। तो फिर कैसे, अगर लाइन ही नहीं दिख रही टूटी हुई या फिर जुड़ी हुई या फिर लाइन से आइलैंड नहीं दिख, तो फिर कोई भी ज्योतिषी प्रेडिक्ट नहीं कर सकता। तो यहाँ पर ये जो तीन है ये एक लाइफ चेंजिंग इवेंट है।
एक लाइफ चेंजिंग इवेंट है, इतनी बड़ी घटना है। ऑफ कोर्स अब डेट ऑफ बर्थ बहुत लोगों को टाइम ऑफ बर्थ पता नहीं होता है, ये भी बात बहुत प्रॉब्लमेटिक है आजकल। और जो टाइम ऑफ बर्थ बोलते हैं, मोस्ट ऑफ द टाइम वो टाइम ऑफ बर्थ इधर उधर हो जाती है। तो फिर एक नया नौटंकी है B T R, birth time rectification. मुझे समझ नहीं आता रेक्टिफाई कैसे कर सकते हैं बर्थ टाइम को। बर्थ टाइम को आप एडजस्ट कर सकते हो, रेक्टिफाई कैसे कर सकते हो, आज तक मुझे समझ नहीं आया। जो ज्ञानी है वो ज़रूर कमेंट करें और मुझे बताएं, फिर मैं उसका उत्तर और जवाब दूंगा आपको, क्योंकि मेरे पास भी सोर्सेस काफ़ी हैं और मैंने भी काफ़ी लोगों से you know जांच पड़ताल की है, काफ़ी बड़े ज्योतिषियों से। तो मुझे भी थोड़ा सा पूछना है कि भाई ये बी टी आर चक्कर क्या है, मुझे भी सोचना पड़ेगा ये बी टी आर क्या है, ये आर कहाँ से आ गया, रेक्टिफाई कैसे कर लिया आपने डेट ऑफ बर्थ और टाइम ऑफ बर्थ को, ठीक है। तो ये भी मुझे पूछना है। यदि आपको कुछ आता है किसी ज्ञानी को तो ज़रूर मेरे से संपर्क करें, फिर मैं आपको बताऊँगा इसका मतलब क्या होता है, ठीक है। Anyways coming to the point, ये जो थ्री इंडिकेटर्स हैं इसको आप देखिए। अब वैसे ही इनके लेफ़्ट हैंड को आपको देखना चाहिए, क्योंकि लेफ़्ट हैंड में कुछ कुछ चीज़ें जो अंकित होती, अंकित जो दिखती हैं वो राइट हैंड पर गायब हो जाती हैं, क्योंकि राइट हैंड में आपको गोचर की काफ़ी चीज़ें स्पष्ट रूप से दिख जाती है, परंतु लेफ़्ट हैंड में जो प्रारब्ध रेखा है या जो जीवन, जो शनि रेखा है उसके ऊपर बहुत ज़्यादा आप ध्यान दे के उससे बहुत सारे प्रेडिक्शंस एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। आप जो इंटरनल जो है prediction, जैसे कंफर्मेशन ऑफ प्रेडिक्शंस हैं, क्योंकि जो अंदर का स्ट्रक्चर है, इंटरनल स्ट्रक्चर है, वो लेफ्ट हैंड में पता चल जाता है। दोनों हाथ देखना जरूरी है, रूट्स को भी देखना चाहिए। रूट्स लेफ्ट हैंड पर होते हैं, मतलब रूट्स मतलब जड़ लेफ्ट हैंड पर होते हैं। वृक्ष तो होता ही है, परंतु लेफ्ट हैंड जड़ है। अगर जड़ में प्रॉब्लम है तो वृक्ष कितना भी बड़ा हो गिर जाएगा। आप समझ गए मेरी बात। तो ये है हस्तरेखा शास्त्र। और ज्योतिष और हस्तरेखा शास्त्र में काफ़ी सारी चीज़ें मिलती जुलती हैं, परंतु वो दोनों अलग-अलग जो शास्त्र हैं, इन दोनों को आप एक तरह एनालिसिस नहीं कर सकते। तो ये मेरा वीडियो, छोटा सा वीडियो, ये जो इंडिकेटर्स मुझे दिखाने थे जिससे लाइफ चेंजिंग इवेंट जो 35 साल का है वो आप प्रेडिक्ट करने में कितनी आसानी होती है, ये मुझे केवल दिखाना था। नमस्कार।